हेलो दोस्तों गेराचेतर की दुनिया में बहुत-बहुत स्वागत है तो दोस्तों देब गुरु ब्रस्पती की चाल जो है आज बदलने जा रही है इसका निम्र रासियों पर बहुत प्रवाब पढ़ेगा और ये प्रवाब जो है लाबदायक भी हो सकता है और हानी कारक भ जात्री ग्यारा बचकर पंदरा मिर्ट वजे कुम्ब रासी में दोस्तों प्रिवेस करेंगे और अपने इस घर में 13 अपरेल 2022 की दुफेर में 3 वजकर 45 वजे तक रहेंगे तो दोस्तों देब गुरु जो ब्रस्पती है वो ब्रमांड के सबसे बड़े ग्रह माने जाते है और देब गुरु ब्रस्पती है वो ब्रमांड के सबसे बड़े ग्रह माने जाते हैं और देब गुरु ब्रस्पती का कुम्ब रासी में परावर्तन है वो मेस ब्रस्प और मिथुन रासी वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा और वो किन छेत्रों में अच्छा रहेगा वो आपको मैं बताने जा रहे हूं सब प्रतम क्या है ये लोग जो है मेस ब्रसप और मिथुन रासी वाले लोग जो है वो धन संबंदी मामलों में लाब प्राप्त करेंगे यानि माला माल के सती होगी दोस्तों और घर पर मांगलिक कारिकरम होंगे शादी विभा अच्छे कारिकरम होंगे दोस्तों और समाज में इनका मान सम्मान बढ़ेगा जो भी काम कर रहेंगे है और बैपार में भी नए अफसर प्रत्पाप्त होंगे यानि कोई भी बैपार कर रहे है वो उसमें उनको नए अफसर प्राप्त होंगे और साथ-साथ इनका नौक्री रगने का भी विधान बन रहा है योग बन रहा है मतलब इसके अलावा दोस्तों जो सेश रासियां हैं तुला ब्रेश्चिक और धनूरासी इनको सुक समाचार मिलेंगे संतान सुक की भी प्राप्ती होने के असार है, नौकरी में भी प्रिमोशन मिल सकता है इनको और इनके सुकों के साधन बढ़ेंगे, यानि सुक के साधन बहान है, घर है और भी मतलब जो भी हमें सुक सुबदाएं वाले साधन होते हैं घर में टीबी है फिरीज है जिनके घरों में नहीं है उनके घर में यह सब चीजे आ सकती है लेकिन दोस्तों यह कुछ रासियों पर थोड़ा सा कम प्रफाब डालेगा यानि विप्रीत प्रफाब भी डाल सकता है वो रासिया कौन-कौन है जिनको साबधान रहने की आवशक्ता है वो है करक सिंग कन्या यानि करक सिंग कन्या रासिवालों को सतरक रहने की आवशक्ता है इनको धनका लाब तो होगा दोस्तों परंतु खर्चे बढ़ेंगे यानि आमदनी अठनी और रुपईया खर्चा वाली स्तधी होगी और दोस्तों कुम्भ और मीन रा तो इस तरह से स्वास्त पर प्रभाप यानि गिरावट हो सकती है अपने स्वास्त पर ध्यान दें और योग और ध्यान के माध्यम से यह अपने कुछ सेहदवन्द रगने की कोसिस करें मेरा कहने का मतलब यह दोस्तों जो करक और सिंग कन्या रासी वाले हैं यह विसेज कर सत लाबदायक है वो तो लाबदायक है उनको अच्छे रोजगार मिलेंगे जैसे कि बताया मैंने उपको साधी विभा अधन के लाब यानि माला माल होंगे उनको हर छेत्र में उनको आराम मिलेगा लेकिन जिनके लिए यह प्रभाब कम पढ़ रहा है इसका मतलब प्रतिकूल प अने वाद